Hi everyone, my name is shivansh bhasin. Welcome back to this channel the investrology. So guys, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है बिकॉज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स में हम फोकस कर सकते हैं एंड मार्केट का ओवरव्यू क्या रह सकता है। बिकॉज आज हम लोग ने देखा है कि यूएस मार्केट ऑलमोस्ट 2.5% तक इंक्रीज कर चुकी है एंड क्रूड ऑयल भी बढ़ रहा है, तो वो एक थोड़ा सा फैक्टर इन कर सकता है। कल डेफिनेटली मार्केट के अंदर एक गैप अप तो देखने वाला है, बट अगर वो सस्टेन करता है नहीं करता वो चीज़ इंपॉर्टेंट है देखने के लिए। तो एक बार चलते हैं अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ और देखते हैं कि कल कौन से स्टॉक्स में हम फोकस कर सकते हैं, मार्केट का क्या ओवरव्यू रह सकता है। तो गाइस, हम लोग अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ आ चुके हैं। तो निफ्टी का अगर हम लोग मार्केट का ओवरव्यू देखें तो आप लोगों को एक clear higher highs and higher lows देखने को मिल रहा है। तो बेसिकली मार्केट एक अप ट्रेंड के अंदर वर्क कर रही है। अब यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो एक अच्छी अपमूव जो ऑलमोस्ट 18,100 से 18,900 तक आई थी, एक हम लोगों ने बहुत अच्छा रिट्रेसमेंट देखा है जिससे रिजेक्शन लिया था 61.8% फिबोनाची रिट्रेसमेंट पे। मैं एक बार आपको यूज़ करके भी दिखा देता हूँ, आप सिंपल फिबोनाची से चेक कर सकते हो कि 61% के आसपास ही इसने रिट्रेसमेंट लिया एंड आफ्टर दैट एक bullish flag and pole pattern का ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखने वाली ये है कि इस लेवल पे एक ब्रेकआउट आया था but as a false breakout था, वो सस्टेन नहीं कर पाया, रिजेक्शन मिला इसे। सो ये एक हर्डल बन सकता है कल की मार्केट के लिए। एंड डेफिनेटली जिस तरीके से यूएस की मार्केट ऑलमोस्ट ढाई परसेंट ऊपर है आज, तो हम लोग एक गैप अप ओपनिंग एक्सपेक्ट कर सकते हैं जो इस लेवल के ऊपर जाके डेफिनेटली खुल सकती है। अगर इसके ऊपर कल जाती है और हम लोगों को ओपनिंग के टाइम पे एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है तो, तो हम मार्केट पे अभी एंटर नहीं करेंगे। आफ्टर दैट अगर वो ओपनिंग में सेलिंग प्रेशर आता है बट वो विद इन थर्टी मिनट सस्टेन कर लेता है और मार्केट रिकवर करने की कोशिश करती है, तो हम एक क्लियर बाय पोजीशन बना सकते हैं और मार्केट एक अच्छी अपमूव और दिखा सकती है। So there is a higher chance कि मार्केट एक ऑल टाइम हाई बेसिस को भी ब्रेक कर दे और एक नया ऑल टाइम हाई बना सकती है। सो इसको हम चेक करते हैं। एक बार मैं आपको ओपन इंटरेस्ट का डाटा भी दिखा देता हूँ, उस पर आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। तो जैसा आपको स्क्रीन में यहाँ पर देख रहा है कि कॉल राइटर्स पूरे अनवाइंड हो चुके हैं, पुट राइटर्स ने अपनी पोजीशन बनाना एक्टिव कर दी है। आगे के स्ट्राइक प्राइस पे डेफिनेटली कॉल राइटर्स एक्टिव हैं, बट वहाँ पे भी हम लोग देख रहे हैं कि कॉल राइटर्स की कुछ कुछ ओपन इंटरेस्ट की पोजीशंस अनवाइंड हो रही है, तो वो एक अच्छी चीज़ है। अगर मार्केट गैप अप खुलता है वो सस्टेन होता है तो प्रीवियस जितने भी आप लोग स्ट्राइक प्राइस देख रहे होंगे वहाँ पे कॉल की अनवाइंडिंग होना स्टार्ट हो जाएगी एंड पुट राइटर्स की पोजीशन और ज़्यादा बढ़ सकती है। दैट मीन्स अगर मैं इसको एक क्लियर टर्म्स के बेसिस पे बताऊं तो मार्केट एक बेस क्रिएट कर लेगी 18,600 के आसपास एंड उसको नीचे ब्रेक करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा इस अपकमिंग एक्सपायरी के अंदर। तो एक बार मैं आप लोगों को अब दिखा देता हूँ bank Nifty. So bank Nifty में भी एक ब्रेकआउट आज के सेशन पर हमें देखने को मिला है। Let me just show you and यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं एक राइजिंग चैनल के अंदर भी ये भी पर्टिकुलर इंडेक्स काम कर रहा है and simple higher and higher low situation पे है। जब भी अपने प्रीवियस स्विंग हाई को ब्रेक करता है और वहाँ पे एक पॉज लेता है, एक अच्छी रिकवरी हमें देखने को मिलती है। आप क्लियर देख सकते हो एक राइजिंग चैनल के अंदर ये पर्टिकुलर इंडेक्स काम कर रहा है। सो ये ब्रेकआउट है जो हमें 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे देखने को मिला है आज लास्ट आवर के अंदर। सो ये ब्रेकआउट आया एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न का, डेफिनेटली वी आर एक्सपेक्टिंग। और आप लोगों को ऑलरेडी पता है कि बैंकिंग सेक्टर के अंदर ऑलमोस्ट 80 परसेंट स्टॉक्स डबल हो चुके हैं और अभी भी उनके अंदर अपमूव बाकी है। सो ये पर्टिकुलर इंडेक्स मुझे लगता है कि 42,200 से 300 तक की कल एक मोमेंटम दिखा सकता है। सो मेक श्योर हम बैंक निफ्टी में भी ट्रेड ले सकते हैं। इसकी बेसिस पे ही मैं आप लोगों को एक स्टॉक भी रिकमेंड कर रहा हूँ जिसका नाम है एस बी I N. आप एस बी I N check कर सकते हैं। Let me open a two hours time frame for you. ठीक है, तो टू आवर्स टाइम फ्रेम के अंदर आप यहाँ देख सकते हैं एक price and volume contraction pattern चल रहा है। So let me just open a volume section for you. आप देख सकते हैं कि एग्जैक्टली जो रेजिस्टेंस लेवल है वो एग्जैक्टली सेम है, कोई भी मोमेंटम हमें रेजिस्टेंस लेवल पे देखने को ज़्यादा नहीं मिल रही है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो लोज हैं वो हायर लोज की तरफ से शिफ्ट हो रहे हैं। आप यहाँ क्लियरली देख सकते हैं ये वाला एक लो था एंड आफ्टर दैट एक ये लो बना, बट रेजिस्टेंस कांस्टेंट है, वो चेंज नहीं हो रहा। अब यहाँ पे अगर आप आरएसआई को चेक करोगे तो आरएसआई ऑलमोस्ट 50 के ऊपर है एंड अपनी मूविंग एवरेज के ऊपर है, तो there is a higher probability कि ये इसके ऊपर ब्रेक कर सकता है। 619 के ऊपर अगर ये पर्टिकुलर स्टॉक निकलना स्टार्ट करता है तो हम इसके जो नेक्स्ट टारगेट हैं वो 626, 630 रुपीज़ के टारगेट्स भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं अपने सेकंड लास्ट स्टॉक की, दैट इज भारत बिजली। तो बीबीएल हम चेक कर लेते हैं। ये पर्टिकुलर स्टॉक पे एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न का आपको क्लियर देखने को मिल रहा है एंड एक मेजर रेजिस्टेंस था। Let me open a daily time frame for you. यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं ऑल टाइम हाई पे ही चल रहा है ये एंड मोस्ट प्रोबेबली कल ऑल टाइम हाई को भी ब्रेक कर देगा जो कि 2540 रुपीज़ का लेवल है। तो एक बहुत अच्छा फ्लैग एंड पोल पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। इसके जो टारगेट्स हैं, let me just show you the targets. तो हम टारगेट्स के लिए बेसिकली फिबोनाची एक्सटेंशन का यूज़ करते हैं, रिट्रेसमेंट का यूज़ नहीं करते हैं। एंड जो टारगेट्स हमें देखने को मिल रहे हैं दैट इज ऑलमोस्ट 2700 प्लस के, सो ऑलमोस्ट 200 पॉइंट्स के टारगेट्स हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अब बात करते हैं अपने सेकंड लास्ट स्टॉक की, that is पिंट। सो पीआई इंडस्ट्री अगर मैं बात करूँ तो पीआई इंडस्ट्री बहुत अच्छा वर्क कर रहा है ऑन अ वीकली टाइम फ्रेम और ये एज एक स्विंग ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी में वर्क कर सकता है। तो यहाँ पर एक बहुत अच्छा हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है जिसका ब्रेकआउट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अपने रेजिस्टेंस पे ये पॉज ले रहा है विद इन फ्यू वीक्स और अपना जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर भी सस्टेन कर रहा है। अगर हम आपको दिखाते हैं on a two hours time frame, so on a two hours time frame पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक रेंज के अंदर ये पूरा ट्रेड कर रहा है। एंड बेसिकली अगर ये इस लेवल के ऊपर दैट इज 3512 के ऊपर अगर ये निकलता है तो एक बड़ी मोमेंटम आ सकती है जो कि ऑलमोस्ट इसे 100 प्लस पॉइंट्स तक के भी टारगेट्स दिखा सकती है। तो मेक श्योर आप इन तीन स्टॉक्स को तो वॉच करो। इसके अलावा मैंने एक वॉच लिस्ट क्रिएट करी हुई है जो मैं Telegram पे अभी शेयर कर देता हूँ। उस वॉच लिस्ट का आप अलग एक सेक्शन बना सकते हो जो पूरे हफ्ते चल सकती है, जिसमें हमें intraday trades and swing trades और बी टी एस सी ट्रेड्स भी मिल सकते हैं। So thank you guys for watching this video. Make sure to like, comment and subscribe to our channel. Have a good day. Bye bye.